हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे channel career update by engineer में। मैं हूं रंजन राज और एक नया जॉब अपडेट निकल के आ रहा है power grid corporation of India limited की तरफ से। यहां पर परमानेंट जॉब अपडेट निकल के आ रहा है DIPLOMA कैंडिडेट के लिए। जिन लोगों ने DIPLOMA कर रखा है उनके लिए जॉब अपडेट होने वाला है। तो वीडियो में लास्ट तक बनी रहिएगा, सारा कुछ मैं आपको संक्षेप में जल्दी से जल्दी डिस्कस करने का प्रयास करूँगा। ठीक है, power grid corporation of India limited नाम आप लोगों ने सुना ही होगा, बहुत ही अच्छा पावर के क्षेत्र में इसका योगदान है। अब देखिए जो महत्वपूर्ण चीज़ें हैं उसको हम लोग देखते हैं। यहाँ पर नंबर ऑफ पोस्ट और जो वैकेंसी है किस ट्रेड या किस ब्रांच के लिए है उसको हम लोग यहाँ पे देखते हैं। सबसे पहला है diploma trainee electrical Ladakh region में टोटल नंबर ऑफ पोस्ट नौ है और सिविल के लिए यहाँ पे टोटल नंबर ऑफ पोस्ट दो है और DIPLOMA trainee के लिए टोटल नंबर ऑफ पोस्ट फाइव है। ठीक है, यहाँ पे कैटेगरी वाइज देख सकते हैं। अब यहाँ पे देखिए आपको कुछ कैटेगरी नहीं देखने को मिलेगी, जैसे कि एससी कैटेगरी हो गई या आपकी जो ओबीसी कैटेगरी हो गई। तो परेशान होने की बिल्कुल आवश्यकता नहीं है। यहाँ पर आप अनरिजर्व कैटेगरी में अगर उस क्राइटेरिया को फिल फिल करते हैं, यानी कि जो एज लिमिट वगैरह जनरल की दी हुई है, अगर आप उस क्राइटेरिया को फिल करते हैं तो आप अनरिजर्व में अप्लाई कर सकते हैं, कोई दिक्कत या घबराने वाली बात नहीं है। अब देखिए आगे बढ़ते हैं। आगे का जो है यहाँ पे क्वालिफिकेशन जो सबसे महत्वपूर्ण है उसको देख लेते हैं। तो DIPLOMA trainee में three year full time diploma, ठीक है, आपके पास होना चाहिए। Three year diploma from recognise technical या यूनिवर्सिटी। कहाँ किस किस डिसिप्लिन वाले अप्लाई कर सकते हैं, तो electrical, electrical power, electrical and electronics, power system engineering, power engineering electrical. Age limit आपका सत्ताईस साल रखा गया है अनरिजर्व और ईडब्ल्यूएस वालों के लिए, साथ ही साथ बत्तीस ईयर रखा गया है एसटी कैंडिडेट के लिए। अब देखिए मैंने आपको बताया कि जो एससी और ओबीसी का वैकेंसी नहीं है तो वो अगर सत्ताईस साल की एज के अंदर आते हैं तो वो अनरिजर्व कैटेगरी में आसानी से अप्लाई कर पाएंगे, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। दूसरी सबसे अच्छी बात यह है कि यहाँ पे higher technical qualification like BTech, BE, MTech या ME ETC with or without diploma is not allowed. यानी कि जैसे बहुत से लोग DIPLOMA करने के बाद बीई BTECH कर लेते हैं, उसके बाद DIPLOMA की वैकेंसी में अप्लाई करते हैं, लेकिन यहाँ पे साफ साफ लिख दिया है कि अगर आपके पास हायर क्वालिफिकेशन है, चाहे आपके पास भले DIPLOMA है, आप उसमें अप्लाई नहीं कर सकते हैं। और अगर सिर्फ और सिर्फ BTECH बीई या कोई हायर क्वालिफिकेशन है तो भी आप अप्लाई नहीं कर सकते। तो इससे क्या होता है कि DIPLOMA वाले बच्चों को फाइट करने में आसानी रहती है, क्योंकि अगर हायर टेक्निकल क्वालिफिकेशन आ जाएगा तो वहाँ पर उनकी फाइट बढ़ जाती है। तो ये सबसे अच्छी चीज़ है इस वैकेंसी की। सिविल की है तो सिविल में आपका क्या होना चाहिए, DIPLOMA होना चाहिए। इसी तरीके से इलेक्ट्रिकल में है तो सेम वही चीज़ मैंने बताई, अगर इस डिसिप्लिन में से किसी में आपके पास DIPLOMA है तो आप यहाँ पे अप्लाई कर पाएंगे। एज लिमिट सत्ताईस साल अनरिजर्व के लिए और बत्तीस साल एसटी के लिए रखी गई है।
अब आइए आगे बढ़ते हैं। यहाँ पर जो ये आपका देखिए परमानेंट जॉब होने वाला है पूरी तरह से, किसी भी तरह का अप्रेंटिस या ऐसा कोई जॉब नहीं है कि जहाँ से आपको कुछ दिन बाद निकाल दिया जाएगा। तो देखिए एक साल का आपका ट्रेनिंग ड्यूरेशन रहने वाला है, जहाँ पर आपको सत्ताईस हज़ार पाँच सौ रुपये पर मंथ मिलेंगे। इसके बाद आपका junior engineer grade four S one level की सुपरविजरी कैटेगरी में सिलेक्शन हो जाएगा, ठीक है, परमानेंट हो जाएंगे, जहां पर आपको पच्चीस हज़ार से एक लाख सत्रह हज़ार पाँच सौ के बीच आपका जो बेसिक पे है वो रहेगा। तो काफ़ी ज़्यादा अच्छी खासी सैलरी यहाँ पर आपको मिलने वाली है। बस यहाँ पे आपको जो देखना पड़ेगा लोकेशन, वो आपका लद्दाख और जम्मू कश्मीर में रहने वाला है। तो इस चीज़ को आप ध्यान रख के इस फॉर्म को भरिएगा। अब देखिए यहाँ पे जो सर्विस बॉन्ड है वो रखा गया है ढाई लाख रुपए का, ठीक है, ढाई लाख रुपए का जनरल वालों के लिए और एक लाख पच्चीस हज़ार का एस टी वालों के लिए। यानी कि थ्री ईयर आपको मिनिमम मिनिमम यहाँ अगर आपको सिलेक्शन होता है और आप ज्वाइन कर लेते हैं तो आपको थ्री ईयर यहाँ पे काम करना ही पड़ेगा। थ्री ईयर से पहले अगर आप इस जॉब को छोड़ते हैं, रिजाइन करते हैं, तो जनरल वालों को ढाई लाख रुपए कंपनी को देने पड़ेंगे और एक लाख पच्चीस हज़ार रुपये एस टी वालों को कंपनी को देने पड़ेंगे, ठीक है। ये बात ध्यान रखिएगा। वैसे भाई इतनी अच्छी जॉब मिल जाएगी तो इसको छोड़ा छोड़ना कौन चाहेगा, क्योंकि जॉब इतनी मुश्किल से मिलती है। अब बात करते हैं हम लोग सिलेक्शन प्रोसेस की। तो सिलेक्शन प्रोसेस आपका सी बी टी बेस्ड के टेस्ट के स्थान पर होने वाला है, यानी कि कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट के आधार पर आपका सिलेक्शन होने वाला है, ठीक है। जहां पर दो घंटे का आपको समय दिया जाएगा। पार्ट वन में एक सौ बीस क्वेश्चन रहेंगे जो कि आपके डिसिप्लिन से, ब्रांच से रिलेटेड रहेंगे, जबकि पार्ट टू में फिफ्टी क्वेश्चंस रहेंगे जहां पर vocabulary, verbal comprehension, quantity aptitude, reasoning ability, ये सभी चीज़ें आपसे पूछी जाएंगी। यानी कि टोटल वन सेवेंटी जो है क्वेश्चंस रहेंगे, दो घंटे का समय होगा। वन बाई फोर की निगेटिव मार्किंग भी यहाँ पर रहने वाली है। अब देखिए आगे बढ़ते हैं जो महत्वपूर्ण चीज़ें, टेस्ट सेंटर देखिए आपको मिलेंगे तीन ही जगह, श्रीनगर, जम्मू और चंडीगढ़, ठीक है। तो जो नॉर्थ के स्टूडेंट हैं वो चंडीगढ़ में आसानी से जाके परीक्षा दे सकते हैं। अब देखिए आगे बढ़ते हैं, हेल्थ आपका, हेल्थ के बारे में चीज़ें दी गई हैं, इसको आप पढ़ लीजिएगा। रिलैक्सेशन के से रिलेटेड संबंधित जो जानकारी है इसको आप पढ़ लीजिएगा, ठीक है। जनरल कंडीशन ये है कि ओनली इंडियन, ऑल इंडिया के कैंडिडेट यहाँ पे अप्लाई कर पाएंगे। मिनिमम आपका अट्ठारह साल का एज लिमिट होना चाहिए, ठीक है, अट्ठारह से अधिक आपका होना चाहिए, यानी कि अट्ठारह से सत्ताईस के बीच में जनरल और अट्ठारह से बत्तीस के बीच में एस टी कैंडिडेट यहाँ पर अप्लाई कर पाएंगे। अब देखिए जो डेट है फॉर्म भरने का, ये आप कैसे अप्लाई करना है, तो यहाँ पे ऑफिशियल वेबसाइट है, इसका लिंक भी मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा। तो अगर आप अप्लाई करना चाहते हैं तो डायरेक्ट उस लिंक पे क्लिक करिए और आपको अप्लाई वाले ऑप्शन पे आप पहुँच जाएंगे, ठीक है। अब देखिए यहाँ पर जो इसकी Application फ़ीस है वो तीस तीन सौ रुपये रखी गई है, यानी कि थ्री हंड्रेड रुपीज़ रखी गई है। जबकि S C S T P W D ex serviceman D X S M या डिपार्टमेंटल कैंडिडेट के लिए किसी भी तरह का Application फ़ीस नहीं रखा जाए, नहीं रखा गया, यानी कि फ़ीस सिर्फ अनरिजर्व और ई डब्ल्यू एस कैंडिडेट को यहाँ पे पे करना पड़ेगा। अब देखिए फॉर्म इसका आप कब से कब तक भर सकते हैं, तो इसकी जो ओपनिंग डेट है वो फॉर्म 21 मार्च से शुरू हो चुके हैं और जिसकी लास्ट डेट है 20 अप्रैल तक आप यहाँ पे फॉर्म भर पाएंगे। सीबीटी एग्ज़ाम का डेट दिया है जून, यानी कि काफ़ी अच्छा समय है, एक से दो महीने आप आसानी से पढ़ाई कर लेंगे और उसके बाद अगर आपकी तैयारी है तो आप आसानी से एग्ज़ाम दे के जल्दी से जल्दी जॉब ले सकते हैं। तो ये था यहाँ पे जो है छोटा सा जॉब अपडेट। अगर आपकी कोई क्वेरी हो या कोई चीज़ आपको ना समझ में आ रही हो तो आप यहाँ पर मेल कर सकते हैं, मेल आपको यहाँ पे दिया हुआ है। ऐसी ही जॉब अपडेट DIPLOMA से जुड़ी, ITI से जुड़ी, परमानेंट अप्रेंटिस मैं आपको देता रहता हूँ। तो चैनल को आपने नहीं Subscribe किया तो चैनल Subscribe जरूर कर लीजिएगा ताकि ऐसी वीडियोज आपको मिलती रहे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नई जानकारी के साथ, तब तक बने रहिए हमारे साथ। बहुत बहुत धन्यवाद।